हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग एक्सरसाइज 3.3 पे हैं और यहाँ देखिए क्या रहा है, solve the following systems of equation. चलिए क्वेश्चन नंबर 19 से देखते हैं, क्योंकि पिछले वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 18 तक देख लिए थे। Two by x plus five by y equal to one, ये फर्स्ट इक्वेशन है। और दूसरा है आपका सिक्सटी बाई एक्स प्लस में forty by y equal to में नाइनटीन, ये आपका सेकेंड इक्वेशन है। तो देखो आप दो तरीके से इसे बना सकते हो। पहला मेथड है कि आप इसे डायरेक्ट ही ऐसे बना दो एलिमिनेशन से, या इसमें वन बाई एक्स और वन बाई आई को ए और बी पुट करके भी बना सकते हैं। तो हम लोग डायरेक्ट ही बना देते हैं, मैंने आपको दोनों मेथड बता रखा है। चलिए आप फर्स्ट इक्वेशन में मल्टीप्लाई कर दो एट से और सेकेंड इक्वेशन में मल्टीप्लाई कर दो वन से, ताकि वाई वाला सेम हो जाए। तो हम लोग लिखेंगे multiply by multiply by eight in equation first and multiply by multiply by 1 in equation second. चलिए देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पर आ जाएगा आपका 16 by x plus forty by y equal to में 8। अच्छा, और दूसरा वाला क्या है यहाँ पे, 60 बाई एक्स प्लस का forty by y equal to में आपका 19। यहाँ देखिए साइन चेंज करते हैं, यहाँ देखिए कट जाएगा। यहाँ पे इसमें सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस का आपका आ जाएगा यहाँ फोर्टी फोर बाई एक्स, यही ना होगा। और इधर हो जाएगा आपका यहाँ पर कितना आ जाएगा, माइनस का एलेवन। चलिए माइनस माइनस हटा देते हैं, यानी कि एलेवन एक्स इक्वल टू में फोर्टी फोर, ये चला जाएगा आपका डिवाइड में, तो एक्स का वैल्यू यहाँ से क्या आ जाएगा आपका फोर आ जाएगा, समझे ना। चलिए अब ये एक्स का वैल्यू हम लोग पुट कर देते हैं इक्वेशन फर्स्ट या सेकंड में। तो हम लोग लिखते हैं putting the putting the value of value of x in equation first. Equation first क्या था, तो आपका इक्वेशन फर्स्ट है two by x plus three five by y equal to में वन, ठीक है। Two by x plus five by y equal to में वन। चलिए हम लोग पुट करते हैं एक्स का वैल्यू यहाँ पर फोर, टू बाई यहाँ एक्स का वैल्यू फोर रख दिए plus five by y equal to में वन। देखिए क्या हो जाएगा यहाँ से, ये आपका वन बाई टू हो जाएगा। तो फाइव वाई इक्वल टू में ये one minus one by two यानी five by y equal to में यहाँ एलसीएम लेकर सेपरेट करेंगे तो वन बाई टू आ जाएगा, यानी वाई का वैल्यू क्रॉस मल्टीप्लाई करने से टेन। तो देयरफॉर एक्स इक्वल टू में आपका फोर हो गया और वाई इक्वल टू में क्या आ गया आपका टेन आ गया। समझ गए। क्वेश्चन नंबर देख।